राइट गाइस, स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नए व्लॉग में। और आज के इस व्लॉग में हम लोग जो है शूट करने वाले हैं Honda CB 350 Highness के लिए। और आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Honda 350 Highness की क्या क्या बेस्ट मॉडिफिकेशन हो सकती है, क्या एसेसरीज आप अपनी Honda CB Highness में ऐड कर सकते हो एस्थेटिकली और परफॉर्मेंस वाइज, दोनों के बारे में बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं फिर आज का वीडियो। सबसे पहले आप ज़रा सिनेमैटिक चेक करो, उसके बाद सारी डिटेल आपको देते हैं। यहाँ खड़ी है हमारे पास Honda CB Highness 350 और इसमें काफ़ी सारी एसेसरीज़ लगी हैं, एसेसरीज़ से बिल्कुल लोड हो रखी है। तो सारी एसेसरीज़ के बारे में मैं आपको बताऊंगा, जो जो आपको परचेस करनी है उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले फ्रंट के साथ में। यहाँ फ्रंट में आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर हेडलैम्प की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर हेडलैम्प की ग्रिल लगी हुई है और ये ग्रिल जो है हेडलैम्प को प्रोटेक्ट करने का काम करती है और साथ साथ लुक्स को भी बहुत ज़्यादा एनहेंस करती है। तो ये मेटल की है, काफ़ी स्टर्डी है और ये बैंडेड पिट शॉप से परचेज़ की गई है। सेकंड एसेसरीज़ की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास है विंडशील्ड और ये भी मेटल की है, बैंडेड पिट शॉप से ली गई है। काफ़ी कूल सी विंडशील्ड है, शॉर्ट विंडशील्ड है, लेकिन ये भी मेटल में बनी है, काफ़ी हार्ड मेटल इसमें यूज़ हुआ है। तो ये जो है स्पीडोमीटर को कवर अप करने का काम करती है और छोटा मोटा विंड ब्लास्ट जो है सेव कर सकती है। एक्चुअल में ज़्यादा विंड ब्लास्ट तो ये सेव नहीं करेगी, बट ये लुक्स में थोड़ा सा एड ऑन कर देता है। लेकिन ये मेटल का बना है तो अगर कोई भी चीज़ यहाँ पर स्ट्राइक करती है तो ये जो मीटर कंसोल है इनको प्रोटेक्ट करने का काम करेगा। तो ये थी हमारी सेकंड मॉडिफिकेशन। आगे बात करते हैं भाई ये थर्ड मॉडिफिकेशन की। तो यहाँ आप देख सकते हो टैंक्स पे जो है बाइक के टैंक पैड्स लगे हैं और ये लेदर स्टिच में टैंक पैड लगे हैं। इसका यूजेस ये होता है कि जब भी आप बाइक को राइड करते हैं तो टैंक पे स्क्रैचेस नहीं लगते, साथ साथ जो है ये ग्रिप प्रोवाइड करने का काम करते हैं, यानी कि जब बाइक को आप ब्रेक करते हो तो यहाँ से एक अच्छी सी पकड़ मिल जाती है टैंक पे से। जो थाइज हैं टैंक को बहुत अच्छे से होल्ड कर लेती हैं, इसलिए टैंक पैड्स लगाए जाते हैं। काफ़ी कूल टैंक पैड हैं जो लुक्स में भी बाइक को एनहेंस करते हैं और साथ साथ जो है राइडिंग के समय एक कंफर्टेबल राइडिंग पोजीशन में आपको मेंटेन रखते हैं। तो ये था हमारा third modification. So next modification की बात करते हैं, यह है इस बाइक का टॉप रैक। पीछे आप देख सकते हो यहाँ पर इसमें एक टॉप रैक लगा है जो बैंडेड पिट शॉप से अगेन इसको परचेज किया है। ये मैट फिनिश में है और इसकी जो क्वालिटी है वो बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का ये टॉप रैक है। इसका फ़ायदा आपको लॉन्ग टूरिंग पे होता है, जब भी आप लॉन्ग टूर पे जाते हैं तो अपने लगेज को इस टॉप रैक पर टाई अप कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास टॉप बैग है या टॉप बॉक्स है तो आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं और ईजिली जो है बाइक को चला सकते हैं इस टॉप रैक की हेल्प से। तो ये था हमारे बाइक का फोर्थ मॉडिफिकेशन।
काफ़ी यूज़फुल और हैंडी मॉडिफिकेशन है और अगर आप देख रहे हैं तो बाइक के साथ परफेक्टली कॉम्प्लीमेंट कर रहा है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। तो आप सिटी में भी जब राइड करेंगे तो आपको ऑड नहीं लगेगा। जैसे दूसरी बाइक्स में जो है टॉप रैक बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी आती हैं, बट इसका जो है परफेक्टली इसी की तरह से बना हुआ है। इसका जो बाइंग लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, आप जाकर वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। सो, जो फिफ्थ मॉडिफिकेशन है वो बहुत ही यूज़फुल और बहुत ही इंपॉर्टेंट मॉडिफिकेशन है, वो है हमारे फॉग लैंप। और ये एच जे जी के फॉग लैंप है, काफ़ी हाई क्वालिटी के, और ये दो तरीके से इल्यूमिनेट होते हैं। येलो कलर में भी ये फॉग लाइट में भी काम करते हैं, यानी कि फॉगी वेदर कंडीशन में भी काम करते हैं, और साथ साथ जो है नाइट विजन को भी इंप्रूव करते हैं, क्योंकि इसमें दो मोड दिए हैं येलो एंड वाइट का, तो आप किसी पर भी स्विच कर सकते हो। और ये काफ़ी यूजफुल मॉडिफिकेशन हो जाता है जब भी आप हिली एरिया में या फिर नाइट में अगर राइड करना पसंद करते हो तो आपको फॉग लैंप इंस्टॉल करने बहुत ज़रूरी हो जाते हैं। को इंस्टॉल करने के लिए पूरी वायरिंग आती है और ये इसका स्विच है। यहाँ से अगर मैं इसको स्विच ऑन करूँगा तो कुछ इस तरीके का इल्यूमिनेट होता है। यहाँ आप चेकआउट कर सकते हो। ये देखिए, ये येलो लाइट में जल रहा है यहाँ पर इस समय पर, और फ्रंट से लुक कुछ बाइक का इस तरीके से आ रहा है। और तो ये फॉग में बहुत ही हेल्प करते हैं येलो कलर, और बाइक की विजिबिलिटी को भी एनहेंस करते हैं। अब इसको हम वाइट लाइट पर स्विच करते हैं। इसी स्विच को जब हम ऊपर की साइड में प्रेस करेंगे तो ये वाइट लाइट में शिफ्ट हो जाएगा और अब कुछ लुक इस तरीके का आ रहा है बाइक का। आप चेक कर सकते हो, येलो से जो है ये फॉग लैम्प वाइट में कन्वर्ट हो गए हैं और काफ़ी यूज़फुल और काफ़ी प्रीमियम लग रहे हैं बाइक के साथ। ऐसा लग रहा है जैसे कंपनी ने खुद ही इंस्टॉल करके भेजे हैं। तो आप ज़रूर कमेंट करके बताना कि ये फॉग लैंप आपको होंडा सी बी हाइनेस पर किस तरीके के लग रहे हैं। एच जे जी कंपनी का मॉडल है, काफ़ी प्रीमियम मॉडल है। ऑलमोस्ट सिक्स थाउजेंड और सेवन थाउजेंड के अप्रॉक्स पड़ता है पूरा फिटिंग करके। इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। सो, हमारा नेक्स्ट मॉडिफिकेशन है टूरिंग सीट। यहाँ आप चेक कर सकते हो जो सीट है बाइक की ये पूरी रिप्लेस है और ये है टूरिंग सीट जो कंपनी से आती है, जो सहारा कंपनी से आती है। इसकी कुशनिंग जो है आप चेक कर सकते हो, यह है सहारा सीट। सीट की स्टिचिंग जो है बहुत ही प्रीमियम लगती है और फ्रंट से जो है रूम बहुत ज़्यादा मिलता है राइडर को। काफ़ी कंफर्टेबल सीट है, टूरिंग सीट है, पिलियन एंड राइडर दोनों के लिए बहुत ही कंफर्टेबल है और बाइक के साथ परफेक्ट लग रही है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि आफ्टर मार्केट सीट डली है। कुशन बहुत प्यारा है, काफ़ी रिलैक्स होकर टूरिंग पर मज़ा आता है इस बाइक पर बैठने के बाद। ऐसा लगता है जैसे आप सोफे पे बैठे हैं। फाइनल मॉडिफिकेशन मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ, या फाइनल एसेसरीज आप कह सकते हो, जो मेरी पर्सनल फेवरेट है इस बाइक में, तो वो है इसका एग्जॉस्ट। और इसमें रेड रूस्टर का कस्टम एग्जॉस्ट लगा है, चेक कराता हूँ। सो भाई यहाँ आप चेक कर सकते हैं, ये है रेड रूस्टर का कस्टम एग्जॉस्ट। लुक आप देख लो कितना बाइक को कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। और ये स्लिप ऑन है, आ, फुल सिस्टम नहीं है, लेकिन बिल्कुल कंप्लीट इस तरीके की फिटिंग है इसकी कि जो ये फुल सिस्टम लगता है, क्योंकि ये रेड रूस्टर का परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट है। इससे जो है बाइक की बी एच पी भी इंक्रीज होती है। ये डी बी किलर के साथ में आता है। अभी इसका डी बी किलर जो है रिमूव है, तो साउंड बहुत ज़बरदस्त आता है। जब आप टू थाउजेंड और थ्री थाउजेंड आर पी एम से ऊपर बाइक को खींचते हो तो बहुत ही प्रीमियम साउंड आता है यार, क्योंकि कंपनी ने इसमें बेस बहुत ही अच्छा ऐड किया है। आप चेक कर सकते हो, यहाँ लिखा है रेड रूस्टर परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट। अभी एग्जॉस्ट बिल्कुल गर्म हो रहा है, रैप करते हुए लेके आए थे, बाइक में से पटाखे भी निकलते हैं, बहुत हेड टर्नर हो जाती है इस एग्जॉस्ट के साथ। टाइम है एग्जॉस्ट नोट सुनने का, तो फटाफट से रैप करते हैं बाइक को और आपको एग्जॉस्ट नोट सुनाते हैं इसका।
तो भाई फायर अप हो चुकी है हमारी बाइक। तो यहाँ हमने सात मॉडिफिकेशन देखे जो आप अपनी Honda CB Highness 350 में करा सकते हो। सारे के सारे मॉडिफिकेशन बिल्कुल प्रैक्टिकल हैं और स्पेशली अगर मैं बात करूँ जो इसकी टूरिंग सीट है और एग्जॉस्ट है, मेरे को पर्सनली बहुत पसंद है। साथ ही साथ जो इसके फॉग लैम्प है एच के, वो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं जब बाइक जो है नाइट में राइड करते हो आप। ये सारी मॉडिफिकेशन थी जो हमारी Honda CB Highness 350 में है। ये बाइक है हमारे केसर भाई की। So special thanks to Kesar जिन्होंने इतनी बढ़िया बाइक मेंटेन करके रखी है। सो, क्लोज करते हैं फिर आज के इस व्लॉग को। आई होप आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। इंस्टाग्राम पर अगर आपने फॉलो नहीं किया तो ज़रूर से इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर आ रहा है और नीचे फ्लैश हो रहा होगा। मिलेंगे आपसे एक और नए व्लॉग में। This was Abhishek Tyagi, thank you for watching, keep riding.